नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? अगर आप भी वेबसाइट बनाते हैं, चाहे blogger पे, चाहे आप वर्डप्रेस पे या फिर किसी और मीडिया से अगर आप वेबसाइट क्रिएट कर रहे हैं, तो एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है जो आप कंटेंट लिख रहे हैं, आप जो पोस्ट लिख रहे हैं उस पर कॉपीराइट की चेकिंग करना। जी हाँ, अक्सर क्या होता है किसी भी टॉपिक पे जो हम लिखते हैं, कई बार अगर हमने चीटिंग भी नहीं किया तो वो कहीं ना कहीं से कंटेंट मिल रहा होता है, ठीक है। और वो जब हम बिना चेक किए अपलोड कर देंगे अपने वेबसाइट पे तो उसका जो है आप पे कॉपीराइट आ जाएगा और आपको एडसेंस का अप्रूवल बिल्कुल भी नहीं मिलने वाला है। और ज़्यादातर हम सभी वेबसाइट बनाते हैं एडसेंस के अप्रूवल के लिए, तो उसको चेक करने के लिए हमें बहुत ईजी कुछ प्रोसेस है, कुछ वेबसाइट है जहां से कि हम प्लेगरिज्म चेक करते हैं। और जब आपको गूगल जब आपको एडसेंस का अप्रूवल देता है तो उसमें क्या करता है कि वो आपके पूरे वेबसाइट का प्लेगरिज्म चेक करता है, मतलब इस वेबसाइट पे कॉपीराइट कितना है। 10-5% चल जाता है, लेकिन अगर आप ज़्यादा रखते हैं कॉपीराइट तो आपको जो है नहीं मिलेगा अप्रूवल किसी भी कीमत पे। तो इसको सॉल्व आउट कैसे करें, प्लेगरिज्म को कैसे हटाएं अपने वेबसाइट से, उसके बारे में जानते हैं। तो चलिए ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन एक छोटा तो चलिए ये चलते हैं अपने स्क्रीन की ओर। चाहे आप फ़ोन यूज़ करते हैं, चाहे लैपटॉप या पीसी, उस पर आपको अपने ब्राउज़र को ऑन करना है, क्रोम, यूसी मिनी जो भी है, उस पर आपको सिंपली टाइप करना है स्मॉल एसईओ टूल, ठीक है। तो मैं इसको बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ अपने एसईओ के लिए, अपने वेबसाइट blogger के लिए, ठीक है। तो इस पर आपको सिंपली क्लिक करते ही आपके सामने इस तरह का एक इंटरफेस खुल जाएगा और पहले में लिखा हुआ फ्री प्लेगरिज्म चेकर, ठीक है। आपको करना है इस पर सिंपली क्लिक और क्लिक करेंगे, या आपको ये दूसरे नंबर या तीसरे नंबर पे भी कई बार मिलता है। क्लिक करते ही आप उस पर वेबसाइट पे चले जाएंगे और आपको जो है स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आना है। देखिए यहाँ पे ऑनलाइन मार्केट ट्रेडिंग कैसे होता है उसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन दी गई है। तो मैं यहाँ से इन सभी को कॉपी कर लेता हूँ ताकि मैं आपको प्लेगरिज्म चेक करके बता पाऊँ। तो मैंने एक दूसरे वेबसाइट से उसकी जो है पूरे कंटेंट को कॉपी किया है और मैं इस वेबसाइट पे आ गया हूँ प्लेगरिज्म चेकर पे। यहाँ पे मैं इसको करूँगा पेस्ट, पेस्ट कर दिया है और अब हमें जो है इसकी प्लेगरिज्म को चेक करना है। तो चेक करने के लिए मैं क्या करूँगा, जाऊँगा थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे दिया हुआ चेक प्लेगरिज्म, ठीक है। और यहाँ पे जो है वर्डिंग को दे रखा है कि यहाँ पे 635 वर्ड का टोटल जो है ये वेबसाइट से मैंने कॉपी किया है। यहाँ पे आप ग्रामर भी चेक कर सकते हैं, इसका जो ग्रामर मिस्टेक है या नहीं। तो मैंने कर दिया प्लेगरिज्म चेक पे क्लिक और ये देखिए यहाँ पे जो है मेरा जो है वेबसाइट का जो है रिजल्ट चेक होना स्टार्ट हो गया है। और यहाँ पे मुझे बताएगा कितना आपका वेबसाइट यूनिक है और कितना कॉपीराइट। तो उन सभी चीज़ों को चेकिंग चालू हो चुका है। तो इस साइड है मेरा चेकिंग और बीच में देख सकते हैं प्लेगरिज्म जो है कॉपीराइट और साइड में है आपका यूनिक कंटेंट। और ये भी बताएगा जो आपका कॉपीराइट है वो कौन-कौन से जो है पैराग्राफ लाइन आपका जो है कॉपीराइट में इंक्लूड है, ठीक है। तो ये आप सभी देख पा रहे होंगे अट्ठारह परसेंट, पच्चीस, चौंतीस, इकतालीस, ये जो है कॉपीराइट बढ़ता ही जा रहा है और सिर्फ तीन परसेंट जो है यूनिक है, वो सिर्फ पहला वाला।
और बाकी सारा का सारा जो है मैंने एक दूसरे वेबसाइट से कॉपी उठाया है, तो ये सारा जो है प्लेगरिज्म में आता जा रहा है। ये देखिए आप सभी देख पा रहे होंगे, ये सारा का सारा जो है कंटेंट मेरा हंड्रेड परसेंट में से नाइन्टी सेवन परसेंट जो है प्लेगरिज्म है, मतलब कॉपीराइट। मैंने आपको दिखाने के लिए इन सभी को कॉपी किया था। तो अगर मैं आप इस पर एक रिफ्रेश मतलब एक बढ़िया सा कंटेंट को यहाँ पे आप प्लेगरिज्म में चेक करेंगे आपकी वेबसाइट का, तो उस पर जो है आपको कॉपीराइट नहीं दिखाएगा। तो ये है वो वेबसाइट जहाँ से मैंने सारा कंटेंट को कॉपी किया था और यहाँ पे जो है ये सारा दिखा रहा है कि ये सब जो है आपका कॉपीराइट है, ठीक है। तो अब मैं आपको यहाँ पे सिंपली कुछ और चीज़ दिखाना चाहूँगा। जैसे ये है मेरा यूपीएससी का जो है वेबसाइट को खोलते हैं और यहाँ से एक और कॉपीराइट जो है यहाँ से कुछ कंटेंट को उठा के चेक करेंगे। यह आ गया हमारे सामने यूपीएससी का वेबसाइट। तो ये दूसरा, मैं दूसरा वाला उठाऊंगा बायजूस डॉट कॉम और आई होप आप इसके बारे में जानते भी होंगे। ये बहुत ही पॉपुलर यूपीएससी एग्जाम का वेबसाइट है और एजुकेशनल भी, ठीक है। तो मैं अब यहाँ से इसको कॉपी करूँगा और कॉपी करके आपको मैं दिखाऊंगा इसकी जो है Plaigraism Checking को। तो यहाँ से मैंने ये सारा सेलेक्ट कर लिया और यहाँ से मैं इसको कर रहा हूँ कॉपी, और कॉपी करने के बाद हम दोबारा चलेंगे अपने उस वेबसाइट में स्मॉल एसईओ टूल में, और यहाँ पे मैं इन सभी को जो है हटा दूंगा और इसके लिए मुझे कंट्रोल ए करके यहाँ से कंट्रोल वी करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने सबको पेस्ट कर दिया और जैसा आप देख पा रहे हो टोटल वर्ड सत्रह सौ तिरालीस, लेकिन आप इस वेबसाइट में एक हज़ार वर्ड तक ही आप क्या कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं, आप इसमें प्लेगरिज्म चेक कर सकते हैं, वरना आप इसमें नहीं कर पाएंगे। तो ये इसका एक डिसएडवांटेज कह सकते हैं जो कि इसका है। तो यहाँ से मैं अपने कंटेंट का कुछ यहाँ से हटा दूंगा, तो इतना मैं डिलीट करता हूँ, लेकिन अभी भी इसमें जो है ओके नौ सौ इक्यासी हो चुका है, तो अब ठीक है। अब मैं इसमें दोबारा प्लेगरिज्म को चेक करूँगा, तो आपको आना नीचे की तरफ स्क्रॉल करके और प्लेगरिज्म चेक करना है, ठीक है। तो अब जो है हमारा चेकिंग स्टार्ट हो चुका है और आपको अब देखते हैं कि इसमें कितना कॉपीराइट कंटेंट है। ये देखिए दो तीन, मतलब यूनिक तो इसमें दिखाया नहीं है शुरू में, तो चलो और उसमें पहला तीन परसेंट तो हमारा यूनिक था, बट ये एक बहुत ही बड़ा और प्रोफेशनल वेबसाइट है, तो यहाँ पे जो है कॉपीराइट की चांसेस बहुत ही ज़्यादा होता है, ठीक है। तो देखते जाइए यहाँ पे कॉपीराइट हमें कितना दिखाता है। तो ये चेक कर रहा है और आप भी इस तरीके से चेक कर सकते हैं अपने वेबसाइट के लिए, जो भी आप लिख रहे हैं उसका जो है प्लेगरिज्म यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। आप यहाँ पे ग्रामर भी चेक कर सकते हैं, क्योंकि ग्रामर भी ज़रूरी है आपके वेबसाइट पे जब आप अपलोड करते हैं एसईओ के लिए, ठीक है, एडसेंस के अप्रूवल के लिए। तो यहाँ जो है वेबसाइट हमारा जो चेकिंग जो है बिल्कुल हो चुका है। आप यहाँ पे अपने यूआरएल को पेस्ट करके भी आप चेक कर सकते हैं कि कितना कॉपीराइट है। तो इसमें जो है 94% जो है हमारा कॉपीराइट हुआ है और 6% यूनिक कंटेंट है, ठीक है। तो आप इस तरीके से चेक कर सकते हैं अपने वेबसाइट के।